हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने infinix GT 10 Pro Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन के स्टोरेज को आप खाली कैसे कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपको अपने मोबाइल फ़ोन के स्टोरेज को स्टोरेज को खाली करना है तो सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन की गैलरी को ओपन करना है, ठीक है। मोबाइल फ़ोन की गैलरी को ओपन कीजिए। मोबाइल फ़ोन की गैलरी के अंदर आपकी जितनी भी फालतू की फोटो वीडियो आपने रख रखी है ना, सारी की सारी फालतू की फोटो वीडियो जो है अपने फ़ोन की गैलरी से डिलीट कर देनी है परमानेंट, ठीक है। इससे आपके फ़ोन का स्टोरेज खाली हो जाएगा। अब दोस्तों अगला प्रोसेस आपको ये करना है कि आपके मोबाइल फ़ोन में जितने भी ऐप्स हैं इन सभी ऐप्स को रीसेट करना है, यानी कि इन सभी ऐप्स का डेटा क्लियर करना है। कैसे? देखिए, अगर आप अपने मोबाइल फ़ोन के किसी भी ऐप को अगर उंगली से दबा के रखेंगे तो आपका एक छोटा सा पेज ओपन होगा इस तरीके का। इस पेज में आपको ऐप इन्फो लिखा हुआ मिलेगा या फिर सर्कल के अंदर जो आई बटन है इसे आपको टैप करना है। आपका ये वाला ऐप इन्फो का पेज ओपन होगा। इसमें आपको नीचे की साइड ये स्टोरेज एंड कैच का ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, एक तो क्लियर स्टोरेज का, दूसरा एक क्लियर कैच का। आपको पहले इसे क्लियर कैच पे टैप करना है, इसके बाद आपको इसे क्लियर स्टोरेज पे टैप करना है। आपका एक छोटा सा पेज ओपन होता है डिलीट ऐप डेटा का, इसमें आपको ओके का बटन टैप करना है। आपका ये यूजर डेटा और ये कैच, इन दोनों के सामने वाला डेटा ये आपका जीरो जाना चाहिए, ठीक है। इस तरीके से आपको अपने मोबाइल फोन के सभी ऐप्स को रीसेट कर देना है। अब दोस्तों अगला काम ये करना है कि आपके मोबाइल फोन में जितने भी फालतू के ऐप्स हैं, यानी कि जिन ऐप्स को आप अपने फ़ोन में इस्तेमाल नहीं करते हैं, उन सभी फालतू के ऐप्स को अपने फ़ोन से हटा देना है, अनइंस्टॉल कर देना है, ठीक है ना। देखिए, आप कभी भी अपने मोबाइल फ़ोन में किसी भी ऐप को जब इंस्टॉल करते हैं वो ऐप जो है आपके फ़ोन का स्टोरेज कवर करता है, ठीक है ना। तो इसलिए आप अपने फ़ोन से फालतू के ऐप्स हटा देंगे तो इससे आपके फ़ोन का स्टोरेज खाली हो जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों अगर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपके मोबाइल फ़ोन में काफ़ी सारे ऐसे ऐप्स आपको मिलेंगे जिनके अंदर आपको बैकअप की सेटिंग मिलेगी, ठीक है। तो जिस जिस ऐप के अंदर आपको बैकअप की सेटिंग मिलती है उन सभी ऐप्स में से बैकअप सेटिंग को बंद कर देना है, ठीक है। मैं आपको समझाने के लिए एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर अपने मोबाइल फ़ोन की गैलरी को ओपन कर लेता हूँ। मोबाइल फ़ोन की गैलरी में देखिए राइट साइड की टॉप पर ही प्रोफाइल पिक्चर होती है, इसे आपको टैप करना है। आपका ये पेज ओपन होता है। इस पेज में देखिए बैकअप की सेटिंग है, तो ये बैकअप इस ऑफ लिखा हुआ है क्योंकि मैंने इस ऐप की बैकअप सेटिंग को पहले से बंद कर रखा है। तो अगर आपकी ये बैकअप सेटिंग चालू रहती है तो आपको यहाँ पे ना इसके ठीक नीचे आपको यहाँ पे ऑन की जगह ऑफ का बटन होगा, इसे ऑफ पे टैप करके इस बैकअप सेटिंग को इस तरीके से बंद कर देना है जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। तो इसी तरीके से आपको और भी जिस जिस ऐप के अंदर बैकअप सेटिंग मिल जाती है सभी में से आपको बैकअप सेटिंग को बंद करना है, ठीक है। अब देखिए ये तो हो गई आपके ऐप्स की बैकअप सेटिंग की बात। अब आपको है ना अपने मोबाइल फ़ोन की बैकअप सेटिंग को बंद करना है, ठीक है। इसके लिए आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको सबसे नीचे सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको ये ऊपर की साइड ये बैकअप की सेटिंग टैप करनी है। तो आपको इस वाले पेज पे आपको नीचे की साइड यहाँ पे ना यहाँ पे ऑफ का बटन दिखाई देगा, ऑफ पे आपको टैप कर देना है। अगर ऑन लिखा है तो ऑन पे टैप नहीं करना है, अगर ऑफ लिखा होगा तो <coughs> ऑफ पे टैप करना है, ठीक है। इससे आपके मोबाइल फ़ोन की बैकअप सेटिंग भी बंद हो जाएगी। दोस्तों देखिए मैं बैकअप सेटिंग को इसलिए बंद करवा रहा हूँ ऐप्स को और मोबाइल फ़ोन की, क्योंकि अगर ये चालू रहती है ना तो इससे हमारे फ़ोन का जो स्टोरेज होता है वो जल्दी जल्दी फुल हो जाता है, ठीक है। तो इसलिए आपको इन बैकअप सेटिंग्स को बंद रखना है जिससे आपके फ़ोन का स्टोरेज खाली रहेगा, ठीक है। अब दोस्तों अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस अगर कोई भी काम नहीं करते हैं तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए आप फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए।
सेटिंग पेज में आपको नीचे की साइड इस सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको ये रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको इस सबसे नीचे erase all data factory reset पे आपको टैप करना है। इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन का स्टोरेज खाली हो जाएगा। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है ना, सारा का सारा डेटा आप किसी दूसरे मोबाइल फ़ोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है, ठीक है। तो ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद ही आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस अगर आप स्टेप बाय स्टेप फॉलो करेंगे तो इससे आपके मोबाइल फ़ोन का स्टोरेज खाली हो जाएगा, ठीक है।